fancode european t10 dream11 team, cag vs pir dream11 match prediction, ecs t10 dream11 team. तो दोस्तों यूरोपियन टी टेन टूर्नामेंट का तीसरा मुकाबला cag vs pir के बीच खेला जाएगा। और दोस्तों यहाँ के विकेट के बारे में बात करें तो लगभग दोस्तों बैलेंस्ड विकेट है, लेकिन एक्स्ट्रा सपोर्ट है दोस्तों वो बल्लेबाजों को मिल रहा है। कल के दिन दोस्तों दो मुकाबले यहाँ पर हुए थे। आप देखोगे टी आर ने पहले बैट करते हुए 111 बनाए थे और 28 रन से मुकाबला विन किया। और दूसरा मैच हुआ उसमें टी आर ने 122 रनों का टारगेट सेट किया और दोस्तों 17 रन से ये मुकाबला विन किया। यानी कुल मिलाकर बल्लेबाजों को अच्छा खासा सपोर्ट है वो नज़र आ रहा है। बाकी पिच को लेकर जो भी अपडेट होगी दोस्तों वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए दोस्तों दो लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। अब दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले cag के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत और मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। cag की टीम ने दोस्तों दो मुकाबले खेले थे और दोनों मुकाबले 28 और 17 रन से हार कर आए हैं। एल बर्न्स है दोस्तों, अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर हैं। पहले मैच में 11, लास्ट मैच में उनचालीस बनाए। बॉलिंग में पहले मैच में एक विकेट निकाला था, लास्ट मैच में एक ओवर डाला, विकेट नहीं मिला। इनके बाद दोस्तों ली रेमर हैं जिन्होंने लास्ट मैच के अंदर 38 रन बैट के साथ बनाए। बॉलिंग में एक ओवर डाला, 13 रन खर्च किया और दोस्तों एक विकेट निकाल के दिया। पॉल इडगेलर हैं, वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं। पहले मैच में एक, दूसरे मैच में 13 रन बनाए। बैटिंग के अलावा दो ओवर बॉलिंग भी करवाते हैं। पहले मैच में एक विकेट, लास्ट मैच में कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद डेविड रॉबिन्सन नंबर 4 पर खेलने आए थे, 12 रन बैट के साथ बनाए। बॉलिंग में 0.5 ओवर बॉलिंग की, 10 रन खर्च किए, विकेट नहीं मिला। डेव बार्ले हैं, नंबर 5 पे बैटिंग की थी, एक रन पे नाबाद रहे। हैरी स्कॉट है, एक और बॉलिंग की, 12 रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। स्कॉट बाल के लास्ट मैच में खेले थे, दो ओवर डाले, 21 रन खर्च किए और दोस्तों एक विकेट निकाला। और ओवरऑल टी टेन के अंदर 4 मैच में दोस्तों 5 विकेट इनके नाम है। इनके बाद ग्रैथ बुंडे हैं, दो ओवर बॉलिंग के, 21 रन खर्च किए, कोई विकेट नहीं मिला। मैथ्यू कलहान है दोस्तों, 0.1 ओवर 4 रन, कोई विकेट नहीं। इनके बाद ब्लासे कुक है, अभी तक टीम ने ब्लासे कुक और डेविड जैकब्स दोनों को दोस्तों ना बैटिंग में कोई मौका दिया है, ना ही बॉलिंग में टीम ने इनसे कोई भी बॉलिंग वगैरह करवाई है। बेंच के प्लेयर पर देखोगे दोस्तों तो 3-4 चेंजेस इन्होंने लास्ट मैच के अंदर किए थे। यहाँ से दोस्तों स्कॉट रॉबर्टसन है जो कि टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, हैचमैन है दोस्तों, ये भी काफ़ी अच्छी बैटिंग वगैरह कर लेते हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से जैक होरक्स है जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों ठीक ठाक करते हैं। तो जो भी ये चेंजेस वगैरह करेंगे दोस्तों उसकी पूरी अपडेट मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा हमारे टेलीग्राम चैनल में। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दोस्तों दो लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे। अभी हम पीआईआर के बारे में बात करें जो कि आज अपना पहला मुकाबला खेलने वाली है। तो दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर और प्लेइंग 11 में आपको कोई भी पॉसिबल चेंज नजर आ सकते हैं। तो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा।
तो दोस्तों लुइस ब्रूस है जो कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल भी खेल चुके हैं, नौ मैचेस के अंदर तीन सौ छप्पन रन इन्होंने बनाए हैं, चौवालीस का बैटिंग एवरेज है, प्लस में दोस्तों सत्रह ओवर बॉलिंग करते हुए इन्होंने पाँच विकेट बॉलिंग में भी निकाले हुए हैं। ओवरऑल तेईस मैचेस के अंदर दोस्तों उनचास का बैटिंग एवरेज प्लस में दस विकेट इनके नाम है। जिनके बाद दोस्तों क्रिस्टोफर डैनले है, टी ट्वेंटी I के अंदर तेरह मैचेस में दो सौ तियालीस रन प्लस में दोस्तों नौ ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट इनके नाम है। बिल्कुल पार्ट टाइम बॉलर है तो बॉलिंग से उम्मीदें नहीं रहेगी, बैटिंग में रन लगा सकते हैं। रवि पंचाल हैं, ईसीएस में पहले भी खेल चुके हैं, छः मैचेस में सड़सठ रन हैं, प्लस में दस ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट बॉलिंग है। और दोस्तों इनके अलावा यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप ने भी इन्होंने खेला था, तेरह मैच खेले थे, वहाँ पर पंद्रह ओवर बॉलिंग की सात विकेट निकाले। इंटरनेशनल लेवल पर चौदह मैचों में दो सौ बीस रन प्लस में आठ विकेट इनके नाम है। विलियम पैटर्स है दोस्तों, दो हज़ार सत्रह में लास्ट बार टी ट्वेंटी खेले थे, वहाँ पर इन्होंने नौ मैचेस में एक सौ ग्यारह रन बनाए, प्लस में बाईस ओवर बॉलिंग करते हुए नौ विकेट निकाले थे। थॉमस फिलिप्स है, टी टेन के अंदर तीन मैचेस ये तैंतीस रन इनके नाम है, प्लस में पार्ट टाइम बॉलर हैं, ज़्यादा बॉलिंग वगैरह नहीं करते। इनके बाद मार्क ग्रांट है, टी ट्वेंटी I के अंदर आठ मैचेस के अंदर दोस्तों इन्होंने आठ ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट निकाले हैं। ओवरऑल पंद्रह मैचेस के अंदर दोस्तों बीस ओवर में इन्होंने पाँच विकेट निकाले हैं। रिचर्ड हैचमैन है, ईसीएस के अंदर पाँच मैच में पंद्रह रन प्लस में एक ओवर बॉलिंग करते हुए दो विकेट है। टी ट्वेंटी I के अंदर पाँच मैच में पंद्रह ओवर बॉलिंग करते हुए सॉरी पाँच मैच में पंद्रह रन बैट के साथ प्लस में ग्यारह ओवर बॉलिंग करते हुए एक विकेट बॉलिंग में है। इनके बाद रिचर्ड्स हैं दोस्तों, टी ट्वेंटी I में चार मैच खेले थे, ज़्यादा इनको मौका वगैरह नहीं मिला था, एक मैच में दो ओवर डाले थे, वहाँ पर एक विकेट निकाला था। ओवरऑल सत्रह मैच में दस विकेट इनके नाम है। नदीम हुसैन है दोस्तों, फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेला हुआ है, तीन मैचेस के अंदर अठारह रन बैट के साथ प्लस में चार विकेट बॉलिंग में है। रॉबर्ट डिक्सन है, टी ट्वेंटी दो हज़ार सत्रह में खेला था, चार मैचों में चौंसठ रन प्लस में चौदह ओवर बॉलिंग करते हुए छः विकेट निकाले हुए हैं। निखिल अडवाणी है, टी ट्वेंटी I में एक मैच खेला, तीन ओवर बॉलिंग की थी और एक विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। ओवरऑल ग्यारह मैचेस के अंदर दोस्तों सत्रह ओवर बॉलिंग करते हुए आठ विकेट इनके नाम है। बेंच के प्लेयर का दोस्तों आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों अगर कोई अदर प्लेयर खेलेगा तो उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम में भी मिल जाएगी, तो टेलीग्राम ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। अब दोस्तों बात करते हैं डेमो टीम के बारे में। तो विकेट कीपिंग में दोस्तों आप चाहें तो यहाँ से एस होंगटन के साथ जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये भी अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन दोस्तों टी फिलिप्स है, उनके पास थोड़ा सा अच्छा अनुभव है और दोस्तों अच्छी अटैकिंग बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। तो अभी के लिए मैं टी फिलिप्स को ट्राई कर रहा हूँ। सेफ ऑप्शन में दोस्तों टॉस के बाद होंगटन को भी आप ट्राई कर सकते हैं। जे मार्प्लेस है दोस्तों, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करके चल सकते हैं। बैटिंग में नदीम हुसैन दोस्तों और यहाँ से सी डैनले दोनों बिल्कुल इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से रो बॉटम और यहाँ से हैचमैन है, ये एवरेज परफॉर्मर प्लेयर हैं दोस्तों, कई बार रन बनाते हैं कई बार नहीं बनाते हैं। तो अभी के लिए दोनों टीमों को मैं ड्रॉप करके डी रोबेसन को अपनी टीम के अंदर ट्राई करने वाला हूँ, जो कि काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। इनके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में देखा जाए तो ऑलराउंडर सेक्शन में एल ब्रूस हैं, एल ब्रंस और दोस्तों पी एडगर, तीनों के तीनों बिल्कुल इंपॉर्टेंट और बेस्ट पिक रहने वाली हैं। इनके अलावा नीचे के ऑप्शन में देखेंगे तो एल लीमर भी दोस्तों अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर हैं, तो मैं इन चारों ऑलराउंडर्स के साथ ट्राई करूंगा। बॉलिंग डिपार्टमेंट में आर डिक्सन है, आर हैचमैन और दोस्तों नीचे के ऑप्शन में यहाँ से मैंने एस बाल्के को अपनी टीम के अंदर ट्राई किया है। बाकी दोस्तों जे होरोक्स है, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई करके चल सकते हैं, बाकी कोई खास बेटर ऑप्शन नहीं रहेगा। तो अभी के लिए दोस्तों ये जो आप टीम देख रहे हैं ये हमारी एक डेमो टीम रहने वाली है। जो फाइनल टीम है वो पूरी तरह से टॉस पे डिपेंड करेगी और टॉस के बाद मेरी टीम में जो भी चेंजेस होंगे उसकी हर अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। टेलीग्राम के लिए दोस्तों दो लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मेंशन कर दिए हैं, जहां से आप क्लिक करके सीधा हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। बात कैप्टन वाइस कैप्टन की करें उससे पहले अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत और मोटिवेशन के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो कैप्टन में दोस्तों एल बर्न्स बिल्कुल बेहतरीन पिक है। वाइस कैप्टन दोस्तों मैं यहाँ पे एल लीमर को बनाने वाला हूँ जो टॉप ऑर्डर में बैटिंग और दोस्तों एक से दो और बॉलिंग भी कर सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से पी एडलगर और एल ब्रूस है, ये भी अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर हैं, इनको भी दोस्तों आप कैप्टन वाइस कैप्टन में ट्राई कर सकते हैं। खास करके ग्रैंड लीग में दोस्तों दोनों ऑप्शन वो काफ़ी अच्छे आपके लिए रहने वाले हैं। बाकी दोस्तों मेरी जो फाइनल अपडेटेड टीम और कैप्टन वाइस कैप्टन है वो आपको अपडेटेड टेलीग्राम में मिल जाएगी, तो टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन करना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। Thank you friends, all the best.